Welcome to Falcon Excel Academy. मैं हूं केवल विजय और मैं आज आपको M S Excel twenty twenty one का लेक्चर नंबर बाईस पढ़ाने जा रहा हूं। आज हम बात करेंगे Review Tab के बारे में और Review Tab में हम पढ़ेंगे आज इसमें स्पेलिंग ग्रामर स्पेलिंग चेक करने के बारे में, Thesaurus के बारे में, वर्क स्टैटिस्टिक्स के बारे में, चेक Accessibility के बारे में, Smart Lookup के बारे में एंड Translate के बारे में। तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह यही कहूँगा कि अगर आज की इस वीडियो से कुछ आप सीख पाएँ, कुछ आप न्यू लर्न कर पाएँ, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकता है। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसमें स्पेलिंग चेक करने के बारे में कि excel के अंदर जब भी आप कोई वर्ड टाइप करते हैं तो आप उसके स्पेल भी चेक कर सकते हैं। वर्ड के अंदर ये होता है कि जब भी आप कोई स्पेलिंग वहाँ पे राइट करते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे एम एस वर्ड को ओपन किया और जब भी हम यहाँ पे वर्ड को ओपन करते हैं और उसके बाद मैंने कोई भी स्पेलिंग यहाँ पे टाइप की, जैसे मैंने एप्पल की बजाय यहाँ पे ओपल टाइप कर लिया, तो उसके नीचे रेड कलर की लाइन आ रही है, तो इससे हमें आइडिया हो जाता है कि इसकी स्पेल दुरुस्त नहीं है। तो excel में ऐसा नहीं है। excel में जब भी आप यहाँ पे स्पेलिंग टाइप करेंगे तो आपको कोई आइडिया यहाँ पे नहीं होगा कि आपकी स्पेलिंग दुरुस्त है या नहीं है। तो इसको हमें मैनुअली चेक करना होगा। आप अपने उस वर्ड के ऊपर क्लिक करें जिस पे आपको डाउट है कि इसकी स्पेलिंग दुरुस्त नहीं है, तो फिर उसके बाद आपने स्पेलिंग पे क्लिक करना है। जैसे हम स्पेलिंग पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। इस डायलॉग बॉक्स को ओपन होने का मतलब यही है कि आपकी स्पेलिंग दुरुस्त नहीं है, या स्पेलिंग दुरुस्त नहीं है, या ये वाला वर्ड इंग्लिश डिक्शनरी का नहीं है। तो हमने यहाँ पे देखें जैसे लिखा हुआ है आपके सामने यहाँ पे not in dictionary, के डिक्शनरी में ये वाला वर्ड है ही नहीं हमारे पास। तो यहाँ सजेशन में सबसे पहले आपके जो वो स्पेलिंग है जो यहाँ पे डिक्शनरी के मुताबिक दुरुस्त हैं, जैसे कि यहाँ पे एप्पल आ रहा है सबसे ऊपर, टॉपल है, कॉपल है, तो एप्पल को हम सेलेक्ट करते हैं और उसके बाद जैसे हम चेंज पे क्लिक करेंगे तो ये स्पेल आपके दुरुस्त हो जाएंगे। और चेंज ऑल पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो जहाँ जहाँ भी इस शीट के ऊपर ये वाले स्पेलिंग लिखे होंगे वो ऑटोमेटिक दुरुस्त हो जाएंगे। अगर आप इग्नोर करेंगे तो ये जैसे वैसे के वैसे रहेंगे, और अगर आप इसे डिक्शनरी में ऐड कर लेते हैं तो हमेशा के लिए डिक्शनरी में ऐड हो जाएंगे। आइंदा जब भी आप इस स्पेलिंग को लिखेंगे तो ये आपके दुरुस्त ही कंसीडर किए जाएंगे। तो हम यहाँ पे इसको चेंज पे क्लिक करते हैं और उसके बाद इसको हम यहाँ पे क्लोज कर लेते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे स्पेलिंग आपके दुरुस्त हो चुके हैं। और उसके बाद जैसे हम यहाँ पे दोबारा क्लिक करते हैं स्पेलिंग ग्रामर चेक हम चेक करते हैं तो आप देखें check spelling check complete, you are good to go, यानी ये देखिए कि आपके पास वो डायलॉग बॉक्स दोबारा ओपन नहीं हुआ। और अगर हम किसी भी दूसरी लैंग्वेज का वर्ड यहाँ पे शीट पे राइट करते हैं, जैसे कि उर्दू का, हिंदी का या दूसरी लैंग्वेज का जो इंग्लिश का नहीं है, जैसे मैंने यहाँ पे टाइप कर लिया भावेश, और उसके बाद जैसे हम एंटर प्रेस करते हैं और उसके बाद हम स्पेलिंग को चेक करना चाहते हैं आया कि दुरुस्त है कि नहीं है, तो स्पेलिंग ग्रामर चेक पे क्लिक करते हैं तो आप देखें कि यहाँ पे उससे मिलते जुलते अल्फाज आ रहे हैं, मगर क्योंकि ये वर्ड हमारे पास स्पेलिंग दुरुस्त है इसके, ये वर्ड हमारे पास हिंदी लैंग्वेज का वर्ड है, तो ये दुरुस्त नहीं कंसीडर कर रहा। तो हमने क्या करना है, इसको डिक्शनरी में ऐड कर लेना है ताकि आइंदा जब भी हम ये वर्ड लिखें तो कंप्यूटर इसको दुरुस्त ही माने। तो हमने इसे यहाँ पे ऐड टू डिक्शनरी पे क्लिक करना है और ऐड टू डिक्शनरी पे क्लिक करने के बाद आपने येस पे क्लिक करना है तो आपके स्पेलिंग दुरुस्त हो जाएंगे। और आइंदा जब भी आप ये नाम टाइप करेंगे, जैसे मैंने यहाँ टाइप किया B H A B H A W I S H Bhavesh, और एंटर प्रेस करते हैं और उसको दोबारा हम चेक करते हैं तो आप देखिए यहाँ पे आपके पास दुरुस्त स्पेलिंग यहाँ पे शो हो रहे हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पे गलत स्पेलिंग टाइप किए, बी ए मैंने लिखा, बी एच ए मैंने ऐड किए हुए हैं। तो यहाँ पे दुरुस्त स्पेलिंग पे आप क्लिक करें और चेंज पे क्लिक करें और येस पे क्लिक करें, देखिए आपकी स्पेलिंग ऐड हो चुके हैं। तो इस तरह से आप स्पेलिंग को ऐड भी करवा सकते हैं। और उसके बाद नेक्स्ट कमांड इसमें आ रही है हमारे पास Thesaurus के बारे में हम बात करते हैं कि इसमें अगर आप इससे मिलते जुलते वर्ड्स को सर्च करना चाहते हैं, जैसे कि आपने यहाँ पे लिखा, आपने यहाँ पे टाइप कर लिया स्कूल। अब स्कूल से मिलते जुलते जितने भी अल्फाज हैं उसको आप सर्च करना चाहते हैं तो आपने Thesaurus पे क्लिक करना है। तो आप देखें यहाँ पे हमारे पास स्कूल से रेलेवेंट देखें यहाँ पे यूनिवर्सिटी, कॉलेजेस, उसके बाद सेमिनरी, हमारे पास बहुत सारी यहाँ पे देखें हमारे पास वर्डिंग इसमें आ रही है। तो आपने इससे मिलते जुलते अल्फाज जो आपने यहाँ पे कॉपी करने, यहाँ पे ऐड करने, तो उस पर राइट क्लिक करें, कॉपी करें और उसके बाद यहाँ पे राइट क्लिक करें और इसको पेस्ट कर लें यहाँ पे। तो इस तरह से हम इसको यूज़ कर सकते हैं। अब जैसे मैं एक और वर्ड यहाँ पे राइट करता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा सर्च। अब सर्च से मिलते जुलते अल्फाज मुझे कुछ और भी चाहिए तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा या फिर कीबोर्ड से शिफ्ट एफ सेवन का बटन प्रेस करूँगा या फिर मैंने यहाँ पे Thesaurus पे क्लिक करना है। तो आप देखें जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं सर्च का वर्ड जो हमने सेलेक्ट किया हुआ है उससे रेलेवेंट मिलते जुलते अल्फाज जितने भी वो सारे यहाँ पे इसमें आ रहे हैं। देखिए हमारे पास एग्जामिनेशन भी इसमें आ रहा है, हंट भी आ रहा है। तो आप इस पर यहाँ पे क्लिक करके देखिए इसकी मज़ीद इसकी कैटेगरी भी आगे देख सकते हैं। और उसको ऐड करना चाहते हैं तो राइट क्लिक करेंगे और इंसर्ट पे क्लिक करके उसी जगह हम इंसर्ट भी कर सकते हैं कि हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपने राइट क्लिक करना है और इंसर्ट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे इंसर्ट हो जाएगा। तो इस तरह से भी हम इसको ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद नेक्स्ट कमांड हम बात करेंगे इसमें workbook statistics के बारे में कि अगर आप वर्कबुक के बारे में जानना चाहते हैं कि आपकी वर्कबुक के अंदर टोटल कितनी शीट्स हैं, कहाँ पे फॉर्मूलाज हैं, टेबल्स अप्लाई हुआ है नहीं हुआ, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ से मिल जाएगी। मैंने यहाँ पे कुछ वैल्यूज़ ऐड कर ली, जैसे पाँच सौ टाइप किया, दो सौ टाइप किया, तीन सौ मैंने टाइप कर लिया। और यहाँ पे कुछ वैल्यूज़ ऐड करने के बाद मैं होम पे आता हूँ और यहाँ पे मैंने एक फार्मूला अप्लाई कर लिया ऑटो सम का, और जैसे मैं एंटर प्रेस करते हैं देखिए यहाँ पे फार्मूला भी अप्लाई हो चुका है। अब इस शीट के बारे में मुकम्मल डिटेल आप जानना चाहते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, रिव्यू पे आते हैं, वर्कबुक स्टैटिक्स पे क्लिक करते हैं और आपके सामने देखिए यहाँ पे वर्कबुक की पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे ओपन हो रही है। तो एंड ऑफ शीट यहाँ पे ई सिक्स नज़र आ रहा है। तो ई सिक्स हमारे पास वो लास्ट सेल है जहाँ पे डाटा लिखा गया है। सेल विद डाटा ट्वेल्व हमारे पास है, टेबल्स यहाँ पे ज़ीरो है, फॉर्मूला यहाँ पे एक यूज़ हुआ है। वर्कबुक शीट वन पे हमारे पास काम हुआ है, सेल विद डाटा हमारे पास यहाँ पे ट्वेल्व है, टेबल ज़ीरो है और फॉर्मूला यहाँ पे एक है। तो आपके पास करंट शीट और पूरी वर्कबुक की यहाँ पे इंफॉर्मेशन आपको मिल रही है। और उसके बाद नेक्स्ट कमांड हम बात करेंगे इसमें चेक Accessibility कि आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, उसके बाद आप यहाँ पे कोई एरर है उसको भी आप चेक कर सकते हैं, आल्ट टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हैं, आप यहाँ पे टेबल को फॉर्मेट भी कर सकते हैं कि आपने कोई टेबल पहले से इंसर्ट किया हुआ है या इंसर्ट करना चाहते हैं तो फॉर्मेट टेबल पे क्लिक करके डायरेक्ट आप यहाँ से भी कमांड्स को अप्लाई कर सकते हैं और आपने ओके पे क्लिक करना है। और उसके बाद जैसे हम यहाँ पे रिव्यू पे दोबारा आते हैं और नेक्स्ट कमांड इसमें हमारे पास यहाँ पे मर्ज और अनमर्ज कि अगर आपने सेल्स को मर्ज किया हुआ है, जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, होम पे आते हैं, होम पे क्लिक करने के बाद मर्ज इन सेंटर पे आपने क्लिक करना है और रिव्यू पे आते हैं और जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं अनमर्ज पे तो ये अनमर्ज भी हो जाएगा। और उसके बाद इसमें एक और कमांड इसमें आ रही है, हम यहाँ पे क्लिक करते हैं ऑप्शन Accessibility. आप जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे ये Accessibility का टैब ओपन हो जाता है, डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और यहाँ पे देखिए स्क्रीन टिप स्टाइल हमारे पास में आ रहा है कि आप जैसे ही कर्सर को यहाँ पे लेके आते हैं तो देखें उससे रेलेवेंट आपके पास कमांड यहाँ पे शो हो रही होती हैं। तो आप चाहते हैं कि इस कमांड को ऑफ कर दें, ये जो टूल टिप आपके पास है ये शो ना हो, तो यहाँ पे क्लिक करें, ऑप्शन पे क्लिक करें और उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके don't show screen tips पे क्लिक कर लें और ओके क्लिक करते हैं। आप जब भी कर्सर को यहाँ पे लेके आएंगे, अब देखिए आपके पास किसी कमांड के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन यहाँ पे शो नहीं हो रही। अगर कभी आपकी कमांड इस तरह से गलती से ऑफ भी हो जाए तो आप यहाँ पे क्लिक करें, उसके बाद ऑप्शन पे आ जाएं और आपने यहाँ पे इसमें शो करवा देना है show feature description and screen tips, और जैसे हम ओके क्लिक करेंगे तो आप देखें ये आपके पास यहाँ पे आप शो हो रही है। तो इस तरह से कमांड को आप यहाँ पे एक्टिव और अनएक्टिव कर सकते हैं। और उसके बाद नेक्स्ट कमांड इसमें आ रही है smart lookup. Smart lookup बहुत ही ज़बरदस्त कमांड है, नया फीचर है। हम यहाँ पे कुछ ऐड करते हैं और इसके लिए ज़रूरी है कि आपके पास ये जो कमांड मैं पढ़ा रहा हूँ जैसे Thesaurus है या उसके बाद इसमें Accessibility बल्कि Smart Lookup है, इसके लिए नेट का कनेक्शन होना ज़रूरी है। आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे एक वर्ड टाइप किया फाल्कन कंप्यूटर अकेडमी, मैंने अपनी अकेडमी का नाम लिखा। अब इसके बारे में मैं डिटेल जानना चाहता हूँ तो स्मार्ट लुक पे जैसे हम क्लिक करते हैं, उस नाम पे क्लिक करके आपने स्मार्ट लुकअप पे जैसे क्लिक किया तो देखिए इसके बारे में कंप्लीट डिटेल आपको मिल जाएगी। जैसे देखिए यहाँ पे Falcon computer academy ten hours M S Word magical tips and tricks जो मैंने यूट्यूब पे लेक्चर अपलोड किया था उसके बारे में उसने बताया। उसके बाद शो मोर पे क्लिक करके यहाँ पे आपको डिटेल दे रहा है कि फॉलोअर्स, उसके बाद लोकेशंस, उसके बाद यहाँ पे एड्रेस, ये सारा कुछ यहाँ पे शो हो रहा है मेरे पास। और उसके बाद देखिए यहाँ पे फाल्कन कंप्यूटर एकेडमी ये जो यूट्यूब का चैनल है, जैसे हमारे पास यहाँ पे हम क्लिक करते हैं तो देखिए यूट्यूब के चैनल का लिंक भी उन्होंने दे दिया। अब जैसे हमने क्लिक किया तो देखिए इसके बारे में मुकम्मल इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल रही है। इस तरह से कोई भी वर्ड यहाँ पे टाइप करके उसके बारे में आप यहाँ पे मालूमात ले सकते हैं। और उसके बाद नेक्स्ट कमांड हम पढ़ने वाले हैं इसमें Translate के बारे में, कि आप किसी वर्ड को अगर Translate करना चाहते हैं तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं किसी भी लैंग्वेज में। जैसे मैं फाल्कन कंप्यूटर एकेडमी में लिखा, मैं इस वर्ड को हिंदी में राइट करना चाहता हूँ, उर्दू में राइट करना चाहता हूँ या अदर किसी और लैंग्वेज में इसको Translate करना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पे Translate पे क्लिक करना है। और Translate पे जैसे मैं क्लिक करूँगा तो आपके सामने यहाँ पे Translate का ये बॉक्स ओपन हो जाएगा। तो ये देखें यहाँ पे फाल्कन कंप्यूटर एकेडमी यहाँ पे आपको लिखा नज़र आ रहा है। तो आप देखिए यहाँ पे आपको नॉन भी नज़र आ रहा है कि इसमें ये हमारे पास में कंप्यूटर एकेडमी हो गया, उसके बाद ये कंप्यूटर पीसी हो गया हमारे पास। और उसके बाद अगर हम यहाँ पे कुछ और राइट करते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे, मैं इसको क्लोज़ कर रहा हूँ और मैंने यहाँ पे टाइप किया, फ़र्ज़ कीजिए जैसे मैंने यहाँ पे राइट कर लिया learn free M S Excel two thousand twenty one classes. अब उसके बाद मैं इसको Translate करना चाहता हूँ किसी भी दूसरी लैंग्वेज में, तो यहाँ पे मैंने क्लिक किया जिस सेल के अंदर मैंने डाटा राइट किया हुआ है। अब Translate पे हम क्लिक करते हैं, Translate पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे ये Translate होके आ चुका है। अगर देखिए यहाँ पे हमारे पास ये इंग्लिश की लैंग्वेज उसने डिटेक्ट की है और अगर हम किसी और लैंग्वेज में करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे मैंने यहाँ पे लैंग्वेज टाइप कर ली हिंदी और हम यहाँ पे क्लिक करते हैं हिंदी के ऊपर, और जैसे हम हिंदी पे क्लिक करते हैं तो आप देखें कुछ देर आप वेट करें तो ये आपके हिंदी में Translate हो जाएगी। तो ये देखिए हमारे पास हिंदी में भी Translate हो चुकी है। इसी डाटा को आपने यहाँ पे राइट क्लिक करके इसे कॉपी करें और जहाँ पे पेस्ट करना चाहते हैं वहाँ पे जाकर आपने होम पे क्लिक करना है और पेस्ट पे क्लिक करें तो ये देखिए आपकी वही तहरीर यहाँ पे पेस्ट भी हो जाएगी। ये तो इस तरह देखिए हमारे पास यहाँ पे ये हिंदी में भी Translate हो चुका है। अगर आप किसी और लैंग्वेज में करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे अब उर्दू लेके आना चाहता हूँ तो मैं लास्ट में यहाँ पे जा रहा हूँ आखिर में, और मैंने यहाँ पे टाइप किया उर्दू के ऊपर। तो कुछ देर वेट करेंगे, यहाँ पे क्लिक करते हैं और उसके बाद इसको हम सेलेक्ट करते हैं यहाँ पे कंट्रोल सी, या उसके बाद इसको सेलेक्ट करें कंट्रोल ए कर लें, कंट्रोल सी करें और इसके अंदर क्लिक करें, कंट्रोल we करके भी आप इसको पेस्ट कर सकते हैं। तो इस तरह देखिए यहाँ पे हम किसी भी लैंग्वेज में Translate करके उसको अपनी मर्ज़ी से हम कहीं पर भी पेस्ट भी कर सकते हैं।
तो ये था मेरा आज का लेक्चर जिसे मैंने आपको M S Excel twenty twenty one में लेक्चर नंबर बाईस पढ़ाया। उम्मीद है आज की इस क्लास में बहुत कुछ न्यू सीखने को मिला होगा। वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय।